Odisha के Balasore जिले के Kandagaradi गांव में एक अजीबोगरीब मामले ने पुलिस को असमंजस में डाल दिया है। मैं बताती हूँ क्या हुआ। Ramachandra Parida नाम के एक व्यक्ति की बेटी की शादी थी। 21 नवंबर की रात 11 बजे बारात ने खूब शोर शराबा करना शुरू कर दिया। Ramchandra का Ranjit Parida नाम का एक पड़ोसी था, जिसने उन्हें संगीत बंद करने के लिए कहा। Ramchandra ने मना कर दिया। Ranjit के मुर्गी के फार्म में लगभग 2000 मुर्गियां हैं और वे शोर से उत्तेजित हो गई और उनमें से तिरसठ की मृत्यु हो गई। Ranjit ने कहा कि उन्होंने मुर्गी के गिरने के बाद उन्हें पुनर्जीवित करने की कोशिश की और यहां तक कि पशु चिकित्सक को भी बुलाया, जिसने कहा कि वे तेज आवाज थी जिसके कारण पक्षियों की मौत हो गई। क्रोधित Ranjit ने तब Ramchandra से उसकी भरपाई करने को कहा, लेकिन Ramchandra ने ऐसा करने से मना कर दिया। फिर Ranjit ने 22 नवंबर को नीलागिरी थाने में शिकायत दर्ज कराई। Ramachandra Parida ने कहा, हर दिन सड़क पर इतने हॉर्न के बीच इतनी सारी मुर्गियों को ले जाया जाता है। ये कैसे संभव है कि उसकी मुर्गियां DJ के संगीत के कारण मर गई? इससे पुलिस असमंजस में है।